हलो एब्रीवन इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लासिक्स मैस कर चप्टर वन नोइंग आर नंबर्स की एक्सराइज 1.3 दोनों एक्सराइज से बाले कवर हैं हम देख सकते हैं तो question number 1 है इसका उसमें क्या करना है estimate each of the following using general rule तो general rules की help से हमें estimate करना है कि यह क्या होगा तो पहला है two sorry seven thirty plus nine nine eight तो हम लोग क्या करेंगे general rule में हम लोग क्या करते हैं round off कर देते हैं तो seven thirty जो है उसको हम क्या करेंगे उसको हम zero zero के terms में change करेंगे तो seven thirty के जगए हम लोग 700 लिख देंगे है ना और 998 किसके पास आता है 998 आता है 1000 के पास तो 998 के चगह हम लोग 1000 लिख देंगे हम लोगों को इसमें जो answer लेके आना होता है वो simple answer आना होता है मतब जिसमें जादा number of zeros आए तो हम लोगों ने इसलिए 730 को 700 कर दिया और 998 को हम लोगों ने 1000 कर दिया फिर हम लोगों ने 700 को 1000 से add किया तो answer आ गया हमारा 1700 तो देखिए इसमें हम लोगों ने क्या किया 730 को हम लोगों ने क्या किया round off कर दिया कि हम लोग जादा से जादा 0 लाने की कोशिश करते हैं तो 730 को अगर हमें 0 में चेंज करना है तो किस के पास सबसादा आएगा 700 के पास आएगा 730 को हमने 700 बना लिया 998 को हम 1000 बना लेंगे और फिर इन दोने को अड़ कर देंगे तो 1700 5700 हो जाएगा फिर अब देखिए इसमें भी यही करना है पार्ट बी में तो 796 माइनस 796 माइनस 314 तो 796 इस राउंड ओफ नियरेस राउंड ओफ क्या हो जाएगा 800 हो जाएगा 314 का क्या हो जाएगा 300 हो जाएगा इसके सबसे पास 314 के सबसे पास 00 के तमस में 300 है 796 के पास 800 है तो 800 में से 796 के जग़ Mia 800 लिग देंगे 314-300 लिग देंगे 800 में से 300 माइनस कर देंगे तो 500 आ जाएगा नेक्स एसका 12904 और 2888 तो 12904 को हम लोग क्या लिख सकते हैं जिसमें ज्यादा number of zeros आए तो हम उससे 13000 लिख सकते हैं राउंड ओफ करके 13000 लिख दिया तो प्रपल 8 को हम लोगोंने 3000 लिख दिया तो इसको 13000 लिख दिया इसको हम लोगोंने क्या लिख दिया 3000 लिख दिया फिर हम लोगोंने 13,000 और 3,000 को add जब किया तो हमारे पास आजाएगा 16,000 13,000 प्लस 3,000 तो हम लोग देखिए एक बार करके देख लेते हैं यह देखे प्लस ले लिए हमने तो 13,000 हम लोगों ने लिखा है ना और फिर हम लोगों ने कैसे add किया पीछे से हम लोग चलते हैं ऐसे तो हम लोगों का क्या आ गया 0 0 0 ऐसी उतर गया 3 प्लस 3 6 और 1 तो 16,000 हमारा आ गया हम लोग क्या कर रहे हैं राउंड ओफ कर रहे हैं जो जिसके पास 12,904 के सबसे पास वाले जिसके लास्ट में 00 आ जाएं तो वो 13,000 तो 888 में 3000 उन दोनों को add कर दिया पिर इसका D-part है 28,292 को हमें round off कंड़ा है तो यह किसके पास आएगा आपको खुद सोचना आ। तो 8,292 किसके सबसे पास आएस तो 34,000机 के सबसे ज्यादा पास आाएगा है ना 21496 सबसे जादा पास कसके आएगा तो 20,000 के जिसके पास सबसे जादा 0 हुँ है ना, तो हम इन दो लोगो मानिस कर देंगे, तो हमारे पास 10,000 बच जाएगा, इसमें जो है ना एक 0 और आएगा, 20,000 है ना तो 30,000 minus 20,000 हमारे पास क्या बचेगा 10,000 हमारे पास बच जाएगा तो हम लोग क्या कर रहे हैं हम लोग round off कर रहे है 28,292 को हम लोगों ने 30,000 लिख दिया क्योंकि सबसे जादा 0 पीछे से आएं तो यही हो जकता है और ऐसे ही इसको हम लोगों ने 20,000 लिख दिया फिर minus करती है तो हमारे पास answer आ गया अब next है हमारा give a rough estimate by rounding of the nearest 100 and also a closer estimate by rounding of to the nearest 10 तो हम लोग को इसमें भी round off करना है nearest 100 और फिर nearest 10 से अब अगर हम लोग nearest 100 में round off करें तो देखिए अगर हम लोग 100 में nearest 100 में करें nearos 100 क्या होगा तो सबसे nearos 100 भी क्या जाएका 493 का nearos 100 क्या जाएका हमा प्या है ओगा 400 होगा क्या 100 में लेके जाना है फोar 34 का nearos 100 हमारा 300 होगा और 44312 का nearest 100 हमारा 4300 होगा फिर इंतीनों को हमने add कर दिया 700 4300 तो हमारे पास क्या आगया हमारे पास आगया 5000 है ना 700 कैसे हुआ 400 प्लस 300 होता है हमारा 700 700 में हमने 4300 आट किया तो आगया 5000 तो इसमें क्या करना था नियरेस्ट 100 मतलब 100 डिजिट तक हमें नियरेस्ट पे करना था ROUND OFF करके फिर अगर NEAREST 10 की अगर हम लोग बात करें तो हम लोग क्या कर दें के NEAREST 10 में 439 के पास NEAREST 10 क्या हो जाएगा मतलब हम लोग को जादा आगे नहीं जाना है तो 439 का NEAREST सबसे क्या हो जाएगा 440 है ना 334 का NEAREST हो जाएगा 330 4312 का nearest हो जाएगा 4320 तो इसको हम लोग जब हम लोग एड करेंगे तीनों को 4330 और 4320 को तो आजाएगा 4060 देखें nearest 100 तो हम लोगों को मतलब 100 के gap में हमारा आ सकता है इसका यह मतलब हो जाता है तो 439 को हम लोग 400 में लिख सकते हैं और इसको 334 को 300 में और 4312 को 4300 में लिख सकते हैं क्योंकि हमें nearest 100 तो हमारे बोलने में भी 100 ऐसे कर के आ रहा है और हमारे लास्ट में 00 बच रहे हैं तो 100 के तर्म्स में nearest ten तो hundred क्या होता है one double zero 100 में 200 आता है इसलिए हमने इसको दो 0 की तर्म में लिखा nearest ten, 10 में 10 आता तो 10 एक जिरो आता है तो हमने एक जिरो के इसमें लिखा ऐसे ही करते है जब 100 बोला जाया नियरे सांटे तो 2 जिरो की तरम में और जब nearest 10 तो मेले हम लोग एक जिरो की तरम में लिक हैं 340 राइच गिरो की तरम में आजाएगा तो दो 0 की terms में है ना तो 1 0 8 7 3 4 है ना तो इसमें यह है तो इसको हम लोग क्या करेंगे 1 8 1 0 8 7 और 3 4 की जगा 0 0 अपने लगा देना है फिर 4 3 5 99 है 5 99 का सबसे पास क्या हो सकता है 600 जस्त एक नंबर आगे तो दो 0 की terms में आगया अब इन दोनों को माइनस हम लोग कर देंगे 1 0 8 7 0 को 4 7 6 0 0 से माइनस करेंगे तो देखिए कि 0 0 तो ऐसे ही उतर जाता है 0 0 0 0 0 0 0 0 0 7 माइनस 6 क्या हो जाएगा 1 7 में से 6 मैंनस हो गहा 1 8 में से 7 मैंनस हुआ तो ऑफिर यहां पे 10 था और यहां पे नीचे क्या था 4 था तो 10 में से 4 मैंनस होता है तो क्या बच्छता है six बच्छता है तो हमारा आंसर आगे 61 100 तो नीयर स manual को हम लोग करेंगे तो 10 he हम लोग 1 0 ले करके चलते हैं तो 1 0 8 7 3 4 का 1 0 8 7 3 0 हो जाएगा यह देखिए और 4 7 5 99 का 4 7 600 हो जाएगा तो इसमें से 4 1 0 8 7 8 7 3 0 का माइनस करेंगे जब 4 7 6 double 0 से तो देखें 0 से 0 कटा 0 3 में से 0 के यह और 3 7 में से 6 जाता है तो क्या बच्टा है 1 8 में से 7 जाता है तो 1 बच्टा है और 10 में से 4 जाता है तो 6 बच्टा है तो इसका आंसर हमारा क्या आगया 61,130 हमने एक में नियरेस्ट 10 किया और एक में नियरेस्ट 100 नेक्स्ट है इसमें नियरेस्ट 100 करेंगे तो क्या हो जाएगा 8325 का 8300 और 491 का क्या हो जाएगा 491 के सबसे पास कौन पड़ता है 500 पड़ता है 400 तो बहुत दूर पड़ जाएगा इसलिए हम लोगों ने क्या क्या? 491 का 500 किया तो 8325 minus 491 तो 83 00 minus 500 क्या हो जाएगा तो 83 00 को 500 से minus करेंगे 0 minus 0 0 0 minus 0 0 3,3,10 3,8 हम My कर लिया है तो 8330 और 491 को हम लोग क्या ले लेंगे 490 ले लेंगे क्योंकि 10 नियरस 10 करना है तो 8300-490 तो 0 से 0 कटा यह हो क्या और देखिए 0 से 0 कट गया फिर इधर से हम कैरी लेंगे तो 13-9 हो जाएगा है तो 13-9, 4, कैरी लिया तो यह बचा 2, अब 2-4 जो कर नहीं सकते तो हम लोग क्या करेंगे, कैरी लेंगे, तो यह 7 ले जाएगा, यह 12 हो जाएगा, 12-4 होता है, 8 और 7, 7 असी उतर जाएगा, तो यह हो गया, 7, 8, 4, 0 इसoten का आता है, तो इसमें भी nearest hundred और nearest 10 करके लेंगे, तो nearest hundred जो हम लेंगे, तो हम लोग का आ जाएगा, round of nearest hundred, तो 489348, इसके जग़े, 348 के जग़े हम लोग 2-0 लगाना है हमें, तो 300, तो 489,300 हमारा हो जाएगा, तो 489300 फिर माइनस 48365 था तो 365 के सबसे पास क्या रहा है? 300 तो दूर हो जाता है 365 के पास 400 आता है 4 8 4 0 0 माइनस कर लेंगे 0 0 तो कट गया, 00 आ गया फिर 3 में से 4 माइनस नहीं होता तो carry लेंगे, so carry लिया तो 13 हो गया 13 में से 4 माइनस होता है तो 9 बचता है पिर carry लिया था तो 9 के जगा 8 हो गया, 8-8, 0, 8-4, 4, और 4 दीजे उतर के 4 हो गया, तो 4,40,900 इसका answer, अब nearest 10 में करेंगे, तो 1 0 लगाना है, देखें, मैंने आपको इतना सारा समझा दिया है, अब यह आपके सामने लिखा हुआ है, 0 लगाथेंके, 0-0 हो गया, 5 में से 6 मानस करना है, तो carry लेंगे, 15, 15 में से 6 जाएगा, 8, फिर यहाँ पर carry लिया थे, ट्व्व तो 12, 12 में से 3 जाएगा, तो 9, फिर इधर carry लिया था, तो 8 में से 8 गया, 0, 8 में से 4 गया, 4, और 4 में से 0 कुछ भी नहीं, तो 4 ही उतर जाएगा, और नियरेस 10 करना था एक 0 लगाना था तो 4 के 8 के जगे हम लोगों ने 48 के जगे 50 रख दिया यहां पे और यहां पे 65 के जगे हम लोगों ने 60 रख दिया यह वाला हो गया second question अब हमारी exercise का last question रहता है estimate the following products using general rule हमें क्या करना है general rule के थुरू estimate करना है इसका product राउंडिंग ओफ नियरेस 100 के लिए हम लोगों को तो क्या करेंगे 578 को 600 लेना पड़ेगा नियरेस 100 को राउंट आफ करना है तो तो जिरो लगाएंगे फिर 161 का हमें 200 कर देंगे इन दोनों को multiply कर देंगे 600 इंटो 200 तो हो जाएगा 1200 1200 क्योंकि यह देखिए आपको सिंपल तरीका बताती हो 600 को अगर आपको 600 है अगर 200 से multiply करना है तो देखिए लास्ट में multiplication में 2 0 और 2 0 इन दोनों को एक दात लिग देंगे 2 0 हो जाएगे और 6 को 2 से multiply करेंगे तो 6 तू जा 12 और यहा पर आपके 12 हो जाएगा झाहता है यह है पर इसको हम लोग रांट आफ करेंगे तो फाइव टू एट वन के जगा आपको तो प्या लिख सकते तो 5 2 0 0 भी लिख सकते यह और यहां पे 3 4 0 0 भी लिख सकते मागर और और हम लोगों इसको इसप़ ईजी करने के लिए इसको 5000 ही कर दिया और इसको 3000 ही कर लिया तो 5000 x 3000 हो गया इसमें 53, 15 और 3 0 थे 123 और 456 इतने सारे हमारे 0 इसमें लग गया तो यह हमारा हो गया इसमें थोड़ी गश्ण बढ़ा है यहां पर यहां पर मैंने ध्यान नहीं दिया तो मुल्टिप्लिकेशन हम लोग क्या करते है 600 इंटू 200 है ना तो 12 1 2 3 4 1 2 3 4 4 0 थे ना तो 40 होते हैंगे यहां पर इसकी से मल्टिप्लिप्लिए होगी तो यह 1,20,000 हो जाएगा 1,2 और 4 ताइम 0 यह इसका अंसर आएगा यहां पर 2 0 और आट होंगे अगर बढ़ा है 1 2 4 ताइम 0 और इसमें हो गया 5 3 जा 15 करा और 6 0 1 2 3 1 2 3 जो 0 थे तो हम लोगों ने ऐसे करके 6 0 आगे लगा दिये इसमें भी हम नियरस 100 आउंट आफ किया है तो 1291 इंटू 592 करा है और तो 1291 के जगा 1300 हम लोगों ने कर लिया और 592 के जगा हमने 600 कर लिया तो 136 जा 78 और बाकी 4 0 आगे ल कि दी पार्ट में है 9250 और है इंटू में 29 तो हम लोग क्या करेंगे 9250 को हम लोग लिख लेंगे 9000 है ना 29 को हम लोग लिख लेंगे 30 तो 9 3 जा 27 और 1234 40 लगा देंगे 234 तो 270,000 दी वाले पार्ट का आंसर हो जाएगा तो यह हो गए हमारी एक्साइस कंप्लीट और भी कंप्लीट हो गया है थेंक्यू सो मच